नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या। घड़ी में साढ़े आठ बजते ही वक्त हो जाता है आपके पसंदीदा कार्यक्रम स्पोर्ट्स स्कैन का। आज का स्पोर्ट्स स्कैन लेकर हाजिर हूं मैं आपके साथ शशांक, और दिन भर की तमाम खेल खबरों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं senior sports journalist Rakesh Rao ji. Rakesh, आपका स्टूडियो में स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया शशांक।
और युवा भारतीय टीम खेल रही है डरबन में अपना पहला टी ट्वेंटी मैच और दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। क्या देखें टॉस के
देखिए उसका मेन रीज़न तो यही था कि वहाँ पे जो जैसे अभी हवा चल रही है, मौसम खुश्क है, तो कप्तान ने यही सोचा कि पहले टॉस जीत के जितना भी कंडीशंस जो सपोर्ट कर सकती है तेज़ गेंदबाजों को, उसका पूरा फ़ायदा उठाया जाए।
जी।
इसीलिए मार्करम ने जो अपना जो चॉइस है उनका पहले बैट पहले उन्होंने सोचा कि बॉलिंग हम पहले करें।
चलिए विस्तार से चर्चा करेंगे सभी खबरों पर, लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं अब तक के मुख्य समाचारों पर। डरबन में भारत के साथ पहले टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। Kiran George Korea badminton master tournament के पुरुष सिंगल्स के सेमीफाइनल में पहुंचे। अर्जुन एग, एरिगैसी ने विश्व शतरंज रैंकिंग में दूसरे स्थान पर जगह बनाई और रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडन को एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट में छठी वरीयता दी गई। तो क्रिकेट से शुरुआत करें तो भारत और मेजबान दक्षिण अफ्रीका के बीच चार मैचों की श्रृंखला का पहला T twenty cricket match Durban में खेला जा रहा है और टॉस हो चुका है। दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। मैच की शुरुआत अभी तक नहीं हो पाई है। थोड़ा बहुत तो बारिश होने की भी संभावनाएं व्यक्त की जा रही थी, थोड़ा तो आप कह रहे हैं ओवर क्राउड कंडीशन है वहां पर।
देखिए ओवरकास्ट कंडीशंस हैं क्योंकि वहाँ बारिश अभी हुई है तो कंडीशंस थोड़े बहुत तो चलो ठीक है, लेकिन ऐसा है कि टी ट्वेंटी गेम है, आपके पास मार्जिन बहुत होता है और मेरे ख्याल से हम पूरा गेम देखेंगे यहाँ पे अभी, क्योंकि बारिश तो है नहीं और नेशनल एंथम हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, बस गेम शुरू ही होने वाला है।
जी। हम्म हम्म जी। चलिए, सूर्य कुमार यादव की अगुवाई में देखें तो युवा टीम इंडिया है। यहाँ पर बॉलिंग में बात करें तो अर्शदीप के अलावा हम सारे नए चेहरे देख रहे हैं, बिल्कुल नया लाइनअप कहीं ना कहीं हमें दिख रहा है। बैटिंग में तो फिर भी ऐसे नाम हैं जिन्होंने खेलने होते हुए देखा है, तो बॉलिंग लाइनअप पर आपका कमेंट राकेश।
देखिए बॉलिंग में हमारे जो इसमें आप ये देखिए, अब इसमें मुझे स्पिन ज़्यादा दिखता है, हालांकि हार्दिक हैं, अर्शदीप हैं, आवेश हैं और इसके साथ में वरुण, अक्षर और रिंकू।
जी।
तो ये जो कॉम्बिनेशन के साथ हम चल रहे हैं, हम छह बॉलिंग ऑप्शंस के साथ जा रहे हैं, तीन स्पिनर और तीन फास्ट बॉलर्स।
और कमाल की बात यह है कि ये दो टीमों ने अभी इसी साल वर्ल्ड कप का जो फाइनल था वही यही दो टीमों ने खेला।
जी।
और इंडियन टीम बहुत अलग सी लग रही है क्योंकि उस टीम के काफ़ी रेगुलर मेंबर्स जो हैं जिनमें कि तीन तो रिटायर हो गए रोहित विराट और you know like Ravindra Jadeja.
जी।
उसके बाद कुछ लोग ऐसे हैं जैसे you know like Bumrah available नहीं है ऋषभ को तैयार किया जा मतलब रेडी रखा जा रहा है फ्रेश रखा जा रहा है ऑस्ट्रेलिया की टूर के लिए। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि ये बिल्कुल अलग टीम है ये वो टीम नहीं है जो अभी वर्ल्ड कप जीत के आई है। लेकिन पोटेंशियल इतना है इस टीम में कि ये किसी भी किसी भी कंट्री की जो फ़र्स्ट इलेवन है खेलने वाली उसको एक बराबरी की टक्कर दे सकती है।
नो डाउट अगर यहाँ पे हम देखें तो सूर्य कुमार यादव भी हैं, हार्दिक पांड्या, अर्शदीप, अक्षर पटेल सभी हैं यहाँ पर।
जी।
और इसके हिसाब से अगर देखें तो युवा टीम के लिए कहीं ना कहीं ये मौका है दक्षिण अफ्रीका की फास्ट बॉलिंग पिचेस पर अपने आप को परखने का और अनुभव हासिल करने का।
देखिए ये टीम हमारी कल की टीम है ये। आज की टीम तो मतलब लगभग जो है उसमें अगर हमारे जो बाकी जो कुछ खिलाड़ी हैं जो अभी रेस्टेड हैं अगर वो आ जाते हैं तो ये अटैक आपको थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा इसमें। लेकिन ओवरऑल जो है ये टीम अगर हम देखें कि अगला जो वर्ल्ड कप आएगा उसमें ज़्यादातर यही मेंबर्स होने वाले हैं। क्योंकि जो जो कि रेगुलर मेंबर्स जो हैं हमारे वो लोग जो जो जितने लोग एजेड होते जा रहे हैं वो धीरे धीरे निकलते जा रहे हैं टीम से। तो ये हमारी टीम की नींव है जो एक न्यूक्लियस जिसको बोलते हैं हम लोग वो है। तो बहुत उम्मीदें हैं और ये ये जो ब्रांड ऑफ़ क्रिकेट जो ये लोग खेलते हैं ये हमने काफ़ी अरसों से कहीं नहीं देखा है कि कि आपके पास अगर ऊपर से रन नहीं बन रहे हैं तो मिडिल ऑर्डर अच्छा खेल जाता है अगर फास्ट बॉलर्स ने विकेट नहीं लिया तो स्पिनर्स ले जाते हैं। अगर आपने ऊपर गेम को नहीं रोका है तो फिर जो एंड ओवर्स में जो है वहाँ पे आके हमारे टीमें कम बैक करती है। तो बहुत सारे ऐसे एक्साइटिंग you know reasons हैं हमें। तो ये टीम को देख के खुशी होती है। तो देखें डर्बन के पिच पे क्या करते हैं।
चलिए। बिल्कुल, और एक और युवा टीम खेल रही है मेलबर्न में, ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया ए के साथ अपना अनऑफिशियल दूसरा टेस्ट मैच खेल रही है, लेकिन वहाँ से अच्छी खबरें नहीं आ रही है।
जी जी।
दूसरे दिन भारत ए ने दूसरी पारी में पाँच विकेट पर तिहत्तर रन बना लिए हैं। भारत को अभी ग्यारह रन की बढ़त है। विकेट कीपर बल्लेबाज ध्रुव जुरेल जो कि उन्नीस रन और नीतीश रेड्डी नौ रन बनाकर खेल रहे हैं। के राहुल लगातार दूसरी बार फेल रहे और ओवरऑल ये टीम जो है ऑस्ट्रेलिया का फ़ायदा उठाती हुई नज़र नहीं आ रही है।
फेल रहे जी। देखिए हम लोगों को ये उम्मीद थी कि फास्ट बॉलर्स कुछ कर सकते हैं वहाँ जाके जो उन्होंने एक हद तक किया भी था आज जैसे हम हमने देखा कि 161 की जो हमारी जो फ़र्स्ट इनिंग का स्कोर था उसके बाद हमने ऑस्ट्रेलिया के पहले पाँच विकेट खासे you know जल्दी निकाल लिए थे हमने। हमने उनको 84 पे निकाल दिया था उनके आधी टीम को। लेकिन तब भी हमने उनके जो नीचे के जो पाँच बल्लेबाज हैं नीचे के नहीं मतलब एक तो खैर उनमें से एक जो एक एस्टेब्लिश बैट्समैन ऊपर खेल ही रहे थे। लेकिन आ, उन्होंने मिलके स्कोर को 223 तक ले गए। ये एक ये एक पॉइंट था जो मुझे लगा कि <clears throat> हमको उनको पहले रोक लेना चाहिए था। और बल्लेबाजी की दोबारा फेलियर आपके जो ऊपर के जो खिलाड़ी हैं सेवेंटी थ्री फॉर फाइव का जो स्कोर है जिसमें कि हाईएस्ट स्कोर उन्हीं का है जिनका फ़र्स्ट इनिंग में हाईएस्ट था लेकिन ध्रुव जुरेल अभी 19 पे खेल रहे हैं तो ये एक उम्मीद है।
जी।
नीतीश उनके साथ हैं। लेकिन टॉप फाइव जो हमारे जो हैं जो ऊपर के जो पाँच खिलाड़ी हैं उन्होंने कुछ खास नहीं किया और ये एक ये एक रीज़न ज़रूर है निराशा का।
ओके और क्रिकेट की ही बात चल रही है तो अगले साल होने वाले चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट की भी बात कर लेते हैं जिसपे पाकिस्तान तकरीबन जो है वो राजी हो चुका है हाइब्रिड मॉडल के लिए कि भारत के मैच यूएई में खेले जाएँ। आईसीसी का भी कंफर्मेशन का इंतज़ार है कहीं ना कहीं।
हाँ ये मोरलेस कंफर्म्ड है क्योंकि देखिए मंडे तक ये खबर आईसीसी को डिक्लेयर करनी थी।
ओके
और इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें होती हैं लेकिन इंडिया का स्टैंड वही है और इंडिया ने कहा है कि हमें अपना स्टैंड बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा कुछ हुआ नहीं कि जिससे कि हम अपने स्टैंड को रिकंसिडर करें।
जी।
हमने हमेशा कहा है कि सिक्योरिटी रीजंस के कारण हम नहीं जा रहे हैं। और ये टूर्नामेंट देखिए आईसीसी का टूर्नामेंट है ये तो आईसीसी का डिसीज़न होगा ये पाकिस्तान का डिसीज़न नहीं होगा।
बिल्कुल।
आईसीसी जैसा कहेगा आप सिर्फ़ मेज़बानी कर रहे हैं उस टूर्नामेंट की तो आप सिर्फ़ मेज़बान रहें और जो जिसका टूर्नामेंट है वो जैसा कहेगा वो वैसा ही उन्हें करना पड़ेगा।
चलिए और पाकिस्तान क्रिकेट के लिए एक अच्छी खबर आ रही है। एडिलेड में पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को दूसरे वनडे मैच में जो है नौ विकेट से हराकर तीन मैचों की श्रृंखला एक एक से बराबर कर ली है। और यहाँ देखें तो ऑस्ट्रेलियाई टीम सिर्फ़ 35 ओवर में एक रन पर सिमट गई थी। हारिस राउफ ने पाँच विकेट लिए। जवाब में सईम अयूब के बयासी और अब्दुल्ला शरीफ के चौंसठ रन की बदौलत पाकिस्तान ने सत्ताईसवें ओवर में लक्ष्य हासिल कर लिया। तीसरा मैच कल खेला जाएगा। और हम रुख करते हैं अब क्रिकेट से निकल के बैडमिंटन का, जहाँ से अच्छी खबर आ रही है। Kiran George Korea badminton master tournament के पुरुष सिंगल्स के सेमीफाइनल में पहुँच गए हैं। उन्होंने क्वार्टर फाइनल में जापान के तामुका ओबायाशी को लगातार गेम में पराजित किया। ये रिपोर्ट सुनते हैं और फिर चर्चा करते हैं।
विश्व रैंकिंग में इकतालीसवें स्थान पर मौजूद 24 वर्षीय किरण ने दुनिया के चौंतीसवें नंबर के खिलाड़ी ओबायाशी को केवल उनतालीस मिनट में हराकर बीडब्ल्यूएफ विश्व टूर सुपर 300 प्रतियोगिता में एक और उलटफेर करते हुए जीत दर्ज की। टूर्नामेंट में शामिल एकमात्र भारतीय खिलाड़ी किरण ने पूरे मैच में शानदार खेल दिखाया और बढ़त बनाए रखी। पहले गेम में किरण ने पंद्रह छह की बढ़त बना ली थी। इसके बाद ओबायाशी ने वापसी कर स्कोर बारह सोलह कर दिया, लेकिन किरण ने लगातार चार अंक लेकर पहला गेम अपने नाम किया। दूसरा गेम काफी करीबी था। जॉर्ज ने शुरुआत में सात तीन की बढ़त बनाई, लेकिन ओबायाशी ने वापसी करते हुए स्कोर आठ आठ कर दिया। इसके बाद किरण ने फिर से अंतिम क्षणों में दबदबा बनाया और लगातार चार अंक लेकर दूसरा गेम 21-16 से अपने नाम किया। भारतीय खिलाड़ी ने इससे पहले प्री क्वार्टर फाइनल में तीसरी वरीयता प्राप्त चीनी ताइपे की ची यू जेन को हराया था। कल सेमीफाइनल में किरण का सामना शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी थाईलैंड के कुनलावुत वितिदसर्न से होगा। मुदिता, स्पोर्ट्स ज्ञान।
तो किरण लगातार दो मैच जो है वो लंबे उन्होंने खेले और टॉप सीडेड टॉप टूर्नामेंट के खिलाड़ियों को हराया उन्होंने, उनकी अनरैंकिंग है। कैसा रिज़ल्ट अब तक किरण यहाँ पर दे रहे हैं आप?
देखिए पहले तो हमको ये समझना है कि ये जो टूर्नामेंट है ये बीडब्ल्यूएफ के जो 300 लेवल के टूर्नामेंट्स हैं तो इसमें ये टॉप प्लेयर्स नहीं खेल रहे हैं।
बिल्कुल।
तो अगर हमारा जो खिलाड़ी है किरण ये अगर फोर्टी फ़र्स्ट रैंक्ड है उसकी वर्ल्ड रैंकिंग है क्योंकि इन लोगों को ऊपर के टूर्नामेंट खेलने को मिलते नहीं हैं। तो ये एक मौका था किरण के लिए कि वो ये इस टूर्नामेंट में डीप जाएं, मतलब सेमीफाइनल खेलें, फाइनल खेलें, और वहाँ से अगर वो जीत जाते हैं तो जो रैंकिंग पॉइंट्स मिलते हैं वो उनको उनके रैंकिंग ऊपर लेके जाएंगे और उन्हें मौके मिलेंगे ऊपर के टूर्नामेंट खेलने के लिए। तो उस लिहाज से देखा जाए तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट है, क्योंकि जब आपकी रैंकिंग थोड़ी नीचे रहती है तो आपको ऊपर के टूर्नामेंट्स खेलने को नहीं मिलते हैं, तो जो मिलता है आपको उसमें आपको बेस्ट करना पड़ता है। तो आपको अगर मैं ये देखूं कि कंपटीशन उतना टफ नहीं है तो हमारा खिलाड़ी भी कोई उतना बहुत बहुत अच्छा खिलाड़ी अभी नहीं है, क्योंकि अभी बन रहा है वो। और एक एक न्यूज़ में जिस यहाँ पे मैं ये बस जोड़ दूं कि जितना एक इंडियन बैडमिंटन के मेंस में अभी जो कुछ एक्साइटमेंट हुई थी क्योंकि लक्ष्य सेन अच्छा कर रहे थे, लेकिन उसके अलावा हमारे पास जो है बाकी खिलाड़ी जो पहले का जो क्रॉप था वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है और नया क्रॉप ने बहुत अच्छा नहीं किया है। एक दो नाम ज़रूर हैं, लेकिन ऐसे अगर प्लेयर्स हमारे नीचे से आते हैं तो ये एक अच्छी खबर है।
चलिए और एक और खेल की बात कर लेते हैं शतरंज में, जहां एक के बाद हमारे खिलाड़ी कमाल कर रहे हैं। अर्जुन एरिगेसी जो है वो विश्व शतरंज रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। चेन्नई ग्रैंड मास्टर्स में कल तीसरे दौर में उन्होंने एलेक्स सरना पर जीत की बदौलत अर्जुन ने फैबियानो कारुआना को पीछे छोड़ते हुए दूसरा स्थान हासिल किया। चौथी बाजी अभी चल रही है, तो क्या कुछ ताज़ा अपडेट है आपके पास राकेश?
शशांक, आज भी अर्जुन जीत गए हैं और अब सोल लीडर हैं, क्योंकि उन्होंने जो ईरानी खिलाड़ी था जिनके अंक उतने ही थे जितने अर्जुन के थे, उनको आज हरा दिया ब्लैक पीसेस से।
जी।
तो ये कमाल की विन है। और अर्जुन अभी वर्ल्ड नंबर टू जो उनकी मतलब चौबीस घंटे पहले वो पहली बार आए वर्ल्ड नंबर टू पे, क्योंकि इससे पहले जो कैरुआना थे यूएसए के, उनसे उनको पॉइंट एट जीरो पॉइंट आगे थे।
ओके।
एक एक पॉइंट नहीं, उसका भी एक हिस्सा अस्सी परसेंट। तो उसके बाद जो आज जीत हासिल की उन्होंने वो बहुत अच्छी हासिल की जीत, और अब वर्ल्ड नंबर टू है। और इनके में और वर्ल्ड नंबर वन में जो भी फासला है वो घट के सिर्फ इक्कीस पॉइंट का आ गया है।
क्या बात है।
तो ऐसा कभी हुआ नहीं कि मैं ये बहुत सालों से के बाद मैं देख रहा हूँ, मतलब दस पंद्रह साल शायद उससे भी ज़्यादा, कि कोई भारतीय खिलाड़ी वर्ल्ड नंबर वन के इतना करीब पहुंचा है। तो उनकी उनकी ये जो परफॉर्मेंस है और शतरंज जैसे कि खेल है, जैसे हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड के अभी टॉप हंड्रेड में बारह इंडियंस हैं, ये इससे पहले कभी नहीं हुआ।
जी चलिए हम उम्मीद करते हैं ये संख्या और बढ़े। और एक और खबर हमारे पास है टेनिस से, रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडन को एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट में छठी वरीयता दी गई है। दोनों पहले मैच में सोमवार को खेलेंगे। ये रिपोर्ट सुनते हैं।
ऑस्ट्रेलियाई ओपन विजेता रोहन और मैथ्यू एबडेन को शीर्ष वरीयता प्राप्त मार्सेलो अरेवालो और मेट पेविक के साथ बॉब ब्रायन ग्रुप में रखा गया है। इनके अलावा ग्रुप में सिमोन बोलेली और एंड्रिया वावस्योरी तथा केविन क्रोविट्स और टीम पोएट्स भी शामिल हैं। ग्रुप की चार टीमें राउंड रॉबिन प्रारूप में खेलेंगी। शीर्ष दो टीमें सेमीफाइनल में पहुंचेंगी। उधर माइक ब्रायन ग्रुप से दूसरी वरीयता प्राप्त मार्सेल ग्रेनोलर्स और होरोसियो जेबालोस शीर्ष दावेदार हैं, जबकि वेस्ले कूल होप और निकोला मैटविक मैक्स पार्सेल और जॉर्डन थॉम्पसन, हैरी हैली योवारा और हेनरी पैटन इस ग्रुप के अन्य जोड़ियां हैं। टूर्नामेंट में दोनों ग्रुप का नाम बॉब ब्रायन और माइक ब्रायन जुड़वा भाइयों के नाम पर रखा गया है। शीर्ष आठ सिंगल्स और डबल्स खिलाड़ी साल के अंत में होने वाले फाइनल्स में खेलते हैं। इससे सत्र का समापन होता है। शक्ति सिंह, स्पोर्ट्स स्कैन।
तो जो क्रिकेट से अपडेट आ रही है वो अच्छी आ रही है। इस समय सैमजू सैमसन कमाल कर रहे हैं, उन्होंने 10 बॉल पे 17 रन बना लिए और भारतीय टीम का स्कोर जो है वो तीसरा ओवर खत्म होने वाला है, 24 रन है बिना किसी विकेट के नुकसान पर।
जो स्टार्ट हम एक्सपेक्ट करते हैं ये बिल्कुल वो आईपीएल के जैसे स्टार्ट है आपका, करीब आठ रन पर ओवर, तो अच्छा स्टार्ट।
जी। जी। हम्म, बिल्कुल। और एक और मैच चल रहा है फुटबॉल में, Indian super league IS, ISL football tournament में आज बेंगलुरु एफसी का मुकाबला नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी से हो रहा है। हाफ टाइम तक नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड दो एक से आगे है और कल एक बड़ा मजेदार, मतलब कहना चाहिए ऐतिहासिक लम्हा होगा जब प्रतियोगिता का एक हजारवां मैच यहाँ चेन्नई एफसी और मुंबई सिटी के बीच खेला जाएगा। ग्यारहवां संस्करण है।
देखिए, जब ये शुरू हुआ था तो मुझे याद है कि कितनी उम्मीदें थी कि आईएसएल शुरू होगा तो हमारे पास एक एक प्रोफेशनल लुक आएगा हमारे फुटबॉल के लिए। और हम आज बात कर रहे हैं कि हम हज़ारवें मैच की पूर्व संध्या पे हम यहाँ बैठे हैं, तो ये एक बहुत ही एक अच्छा अच्छा एक एक मतलब अपॉर्चुनिटी कि हम इसे कंसिस्टेंटली कर पाए इतने साल।
ओके।
तो बहुत अच्छी खबर और उम्मीद यही है कि इससे हमको और फ़ायदा मिले, क्योंकि जितना फ़ायदा सोचा था 10-11 साल में हमें उतना मिला नहीं है, लेकिन हम इसको छोड़ नहीं सकते हैं, इसको और अभी हमें और मेहनत करने की ज़रूरत है।
जी। चलिए इसी नोट पर हम प्रोग्राम को यहाँ खत्म करते हैं। राकेश, आप स्टूडियो में आए और सभी खबरों पर विस्तार से आपने हमसे चर्चा की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया शशांक।
तो श्रोताओं, चलते चलते आपको हेडलाइंस एक बार फिर से बता देता हूं। डरबन में भारत के साथ पहले टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में दक्षिण अफ्रीका टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी कर रही है। भारत ने पहला विकेट खो दिया है, तीन ओवर में 24 रन बनाकर खेल रही है भारतीय team. Kiran George Korea badminton master tournament के पुरुष सिंगल्स के सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं। अर्जुन एरिगेसी ने विश्व शतरंज रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुंचे और रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडन को एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट में छठी वरीयता दी गई है। तो इसी के साथ शशांक और स्पोर्ट्स स्कैन की पूरी टीम को अनुमति दीजिए, पर आप बने रहिए एफएम गोल्ड पर। कुछ ही समय में आप सुनेंगे समाचार संध्या। गुड नाइट, शुभ रात्रि।